Hello friends, welcome to my channel Monica's Fruitful Care. कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे। 13 टू 19 में जो भी teenagers हैं उनका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। Welcome, they are most welcome, क्योंकि आज का जो video है वो स्पेशली आप लोगों के लिए है। आपकी जो एज है उसके साथ जो कन्फ्यूजन्स हैं आपकी skincare को लेके, उसके लिए आज का ये video है। तो ध्यान से देखिए, कोई भी चीज़ कोई भी बात स्किप करके मत देखिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए बता रही हूँ। तो अगर मम्मा देख रही हैं तो वो भी ज़रूर ध्यान से देखें, ताकि अपनी लाडली की केयर बहुत अच्छे से की जाए। तो वो लाडली हो या वो लाडला हो, दोनों की स्किन की केयर जो है, चाहे वो बॉयज़ हों या गर्ल्स हों, दोनों की स्किन की केयर बहुत ज़रूरी है। तो पहले skincare में अगर बात करते हैं तो देखिए, जैसे जैसे हम बच्चे होते हैं, जब बिल्कुल ही छोटे बच्चे होते हैं तो उनकी स्किन देखिए कितनी ग्लोइंग होती है, क्योंकि उनकी स्किन बहुत जल्दी रेन्यू होती है, क्योंकि सेल्स बहुत जल्दी डेवलप होते हैं। teenage में आते ही सबसे ज़्यादा जो है स्किन कोलेजन को रिजर्व कर लेती है। तो इसमें भी, लेकिन एक यहाँ पे जो चीज़ होती है इस समय हार्मोनल चेंजेस की वजह से आपके सीबम में से जो ऑयल का सिक्रेशन है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से जब डस्ट और आपका जो makeup, जो आप अच्छे अच्छे makeup करते हैं, वो जो है आपकी स्किन को क्लॉग्ड कर देते हैं, जिससे कि आपके acne ब्रेकआउट्स होते हैं, Pimples होते हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इन सबको कैसे निपटा जाए ये भी मैं आपको बता रही हूँ। लेकिन जैसे ही आप अडल्ट एज में जाएंगे आफ्टर ट्वेंटीज़, तो ट्वेंटीज़ में क्या होता है कि जो कोलेजन होता है वो हर एक साल जो है 1% के करीब जो है वो डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। अब ये कोलेजन क्या है? कोलेजन वो है जो कि आपके स्किन के नीचे कुशन होते हैं एक तरह के, ये जो आपके स्किन को जो है वो एक गम का काम करती है। आप गम जानते हैं ना, आप करते हैं तो वो गम जो होल्ड करती है आपके स्किन को, तो ये जो कोलेजन है ये एज के साथ, टाइम के साथ, जैसे ही आप ट्वेंटीज़ के बाद एंटर करते हैं, ट्वेंटीज़ के बाद, ट्वेंटी फाइव के बाद, तो ये कोलेजन जो है वो डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे इस कोलेजन को लंबे टाइम तक अच्छा रखने के लिए ये टाइम जो है बहुत बेहतर है, क्योंकि आप इस समय जो भी अपनी स्किन के लिए करेंगे वो हमेशा आपके काम आएगा। तो चाहे वो आपकी डाइट हो, तो पहले हम डाइट की बात करते हैं, क्योंकि teenagers सबसे ज़्यादा डाइट में कहीं गड़बड़ियाँ करते हैं। तो अगर आप लोग चाउमीन, बर्गर, चाइनीज़, फ्राइड, ये वो जितना लमशम है बहुत खाने के शौकीन हैं तो या तो इस शौक को पूरा कर लीजिए या फिर अपनी स्किन को मेंटेन कर लीजिए। तो आपके पास चॉइस है कि आप हेल्दी खाइए और वंस इन ए वाइल ये भी खाइए, मना कोई नहीं करेगा, आप खाइए लेकिन वंस इन ए वाइल, बहुत कम होना चाहिए। डेज फिक्स कर लीजिए और पोर्शन फिक्स कर लीजिए बस, तो आप लंबे टाइम तक अपनी स्किन को हेल्दी रखेंगे। ये टाइम ऐसा है कि आप जो भी अपनी बॉडी के अंदर डालते जाएंगे, बॉडी उसको स्टोर करती जाएगी और वो आगे आपको हेल्प करेगा। अब सेकंड बात करते हैं आपके Makeup प्रोडक्ट्स की। तो आप जब भी कोई Makeup अपने लिए, क्योंकि Makeup तो करना teenagers का राइट है, तो आप जो भी Makeup यूज़ करते हैं तो उसको बहुत बहुत केयरफुली आप अपने जो भी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं केयरफुली उसको बाय कीजिए। कोई भी चीज़ आपने सिर्फ ऐड दे के या उसको सिर्फ किसी को यूज़ करते हुए देख के नहीं लेनी है, आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही लीजिए। और जो भी प्रोडक्ट आप यूज़ करते हैं please make sure if you have pimples on your skin, तो आप अपने जितने भी Makeup के टूल्स हैं, ब्रशेस हैं, कुछ भी हैं जो आप पोर्शन पे यहाँ पे इवन की जो आप जिससे भी ब्लेंडिंग का काम करते हैं, तो जो भी आपके प्रोडक्ट हैं, कहने का मतलब जो टूल्स हैं उनको एक तो क्लीन ज़रूर कीजिए और अपने Makeup को सेपरेट रखिए मम्मा के Makeup से अलग। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जिनके Pimples होते हैं तो उससे क्या होता है कि वो आपने चीज़ यूज़ की, बैक्टीरिया जो है उन चीज़ों के ऊपर भी जाता है, तो ये जो फिर प्रोसेस जो है वो चलता रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बैक्टीरिया पनपता रहेगा और वो आपकी स्किन को ख़राब करेगा। तो एक तो इन जो टूल्स को जो आप ब्रशेज़ यूज़ करते हैं, कोई भी चीज़ें यूज़ करते हैं, इनको टाइम के साथ साथ वॉश कीजिए। तो अब हम बात करते हैं आपके स्किन केयर में सबसे पहले दिन की शुरुआत, मॉर्निंग रूटीन कैसे होनी चाहिए आपकी। मॉर्निंग रूटीन में आपको सबसे पहले ल्यूक वार्म वाटर 3 गिलास कम से कम। लड़कियां कम पीती हैं, लड़के भी कम पीते हैं, लेकिन पी के देखिए आपका गट, गट जानते हैं क्या होता है? आपके इंटेस्टाइन जब क्लीन होंगी तो आपकी स्किन ऑब्वियसली बहुत क्लीन लगेगी। जो पुराने लोग थे, हमारी मम्माज वगैरह भी थी, तो वो हमेशा कहती थी कि पेट सफ़ा तो रोग दफ़ा। अब ये रोग दफ़ा ये आपको नहीं समझ आएगा, बट आपकी स्किन ग्लो करेगी। बस आप इतना ही समझिए कि अगर आपको अपनी स्किन जो है क्लीन चाहिए तो सुबह उठते ही पानी पीजिए। 3 गिलास पानी नहीं पी सकते तो 1 गिलास पानी लीजिए, नींबू निचोड़िए और उसमें थोड़ा सा हनी मिक्स कीजिए, पी जाइए। स्किन भी बढ़िया रहेगी, आपका गट भी हेल्दी रहेगा। तो आपकी इंटेस्टाइन हेल्दी रहेंगी तो आपकी स्किन हेल्दी रहेगी।
फर्स्ट, सेकंड आपको क्या करना है, if you have Pimples तो थोड़े से बाहर जाके कड़ी पत्ता मुंह में डाल लीजिए। बारीक वाला छोटे वाला बेबी नीम पत्ता आता है ना, वो मुंह में डाल लेते हैं तो आपका ब्लड साफ रहेगा, ये जो है जल्दी चले जाएंगे। देखिए टाइम के साथ ये सब चीज़ें आती हैं, चली जाती हैं, आपको इनके साथ ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना, इनको लेके स्ट्रेस लेंगे तो ये चीज़ें बढ़ती हैं। सेकंड, आपको इसके बाद क्या करना है, आपने ये ले लिया, आपको एक्सरसाइज करनी है। बहुत मुश्किल होता है सुबह अपने लिए टाइम निकालना, 9-10 बजे उठ के फिर उसके बाद आप एक्सरसाइज के लिए बोलें, कौन करता है यार, ऐसा कोई नहीं करता, अत्याचार है ये बच्चों के ऊपर। अब आपको एक्सरसाइज क्यों ज़रूरी है, आप किन से इम्प्रेस्ड होते हैं? आप ज़्यादातर सेलिब्रिटीज़ से इम्प्रेस्ड होते हैं, हीरोइंस, आलिया भट्ट, करीना कपूर, ऐसे ऐसे हीरोइंस के साथ। आपको अगर इनका वर्क जो रूटीन होता है, वर्कआउट का जो रूटीन होता है, वो एक बार देख लीजिए, तो आप खुद समझ जाएंगे कि ये वो क्यों करती हैं और वो क्यों ऐसी लगती हैं। वो ऐसी इसलिए लगती हैं क्योंकि उनका जो एक्सरसाइज का शेड्यूल रहता है बहुत ही बढ़िया रहता है, उनका लाइफस्टाइल बहुत ही अलग होता है। तो लाइफस्टाइल मीन्स वैसे नहीं कि वो लग्जरी वाली लाइफ जीते हैं, वो बहुत एक्सरसाइज करते हैं, वो बहुत हेल्थ का ध्यान रखते हैं, चीज़ों को खाने से पहले बहुत बार सोचते हैं क्या खाना है क्या नहीं खाना। आप करीना कपूर की अगर डाइट को फॉलो करते हैं तो आप करीना कपूर के जैसे हो जाएंगे, सच में। बहुत हेल्दी डाइट लेती हैं वो, घर का बना हुआ खाना खाती हैं और देसी घी भी खाती हैं। जी हाँ, खाती हैं, 1 से 2 चम्मच डेली देसी घी के खाती हैं। तो अगर आपको भी अपनी स्किन को अच्छा रखना है, जंक छोड़ दीजिए, घर का फ्रेश, मम्मा का हाथ का खाने जैसा कोई खाना नहीं होता, तो उस खाने को खाइए और बिंदास रहिए। मम्मा के साथ हेल्प की। तो अगर घर के खाने को और एंजॉय करना है तो कभी-कभार मम्मा के साथ किचन में जाइए और ख़ुद भी नए-नए एक्सपेरिमेंट्स कीजिए, आपको मज़ा आएगा। तो ये आपके हर तरह से अच्छा है, आपको कुकिंग भी आएगी, आप अपने चॉइस का अपने टेस्ट के हिसाब से खाना भी बना पाएंगे, मम्मा को भी हेल्प हो जाएगी, मम्मा हैप्पी तो आप हैप्पी हैप्पी। तो ये था आपका खाना। बैलेंस डाइट होनी चाहिए, सब कुछ खाना है लेकिन घर का खाना है। अब आपको जो है आपके जो Makeup है रात को उसको लेके नहीं सोना है। Makeup को हमेशा आपको फेस पे कभी भी लगा के अगर आप सोते हैं तो उसका जो है डिसएडवांटेज आपकी स्किन को झेलना पड़ता है। तो रात को आपको स्किन को क्लीन करना है। अगर आपके Acne हैं, Pimples हैं, तो आप जो भी फेस वॉश यूज़ करते हैं उसको कीजिए। उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना पानी, ल्यूक वार्म वाटर मीन्स जो आपकी स्किन को सह सह जाए, गर्म नहीं करना आपको, तो उसमें कॉटन को डिप कीजिए और उसके साथ अपनी अपनी स्किन को है अच्छे से क्लीन कर लीजिए। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, एक साफ़ सुथरा टॉवल लीजिए और उसमें गर्म पानी में, हल्के गुनगुने पानी में उसको रख दीजिए, उसको स्क्वीज़ कीजिए और उसको थोड़ी देर के लिए फेस पे ऐसे रख के स्टीम देके और फिर हटा लीजिए। इससे क्या होगा, आपके जो पोर्स हैं वो ओपन हो जाएंगे उस समय जब आप Makeup हटा चुके हैं, फेस वॉश कर चुके हैं उसके बाद। और जब आप उसको ओपन कर लेंगे, अब आप इस पर अपना जो भी मॉइस्चराइज़र लगाते हैं वो लगाइए। अगर आपके Pimples हैं तो आप कोई भी मॉइस्चराइज़र नहीं लगा सकते, आपको वाटर बेस ही मॉइस्चराइज़र लेना है। जब भी आप बाय करते हैं मॉइस्चराइज़र को तो ये देखिए कि कहीं उसमें ऑयल तो नहीं है, क्योंकि ऑयल तो ऑलरेडी आपकी स्किन पे है, तो आपको वाटर बेस ही लेना है। तो ये ज़रूर लगाइए अगर स्किन को हेल्दी रखना है। रात को अगर आप अपनी स्किन को फाइव मिनट देते हैं तो यकीन मानिए आपकी स्किन बहुत बहुत ही ग्लोइंग होने वाली है। रात को सोने से पहले स्किन को आप फेस वॉश कीजिए अपना। फेस वॉश करने के बाद वही जो मैंने आपको बताया है, टॉवल लगाए, फिर अपना मॉइस्चराइज़र लगाइए, लिप बाम ज़रूर लगाइए और हल्का सा अगर आप आलमंड ऑयल जो जानते हैं, बादाम का जो तेल होता है, हल्का सा लेके उसको अपने आईज, अंडर आईज सर्कल पे भी लगा लीजिए। क्योंकि आप लोग जो है मोबाइल्स में, क्योंकि इस समय आपको पढ़ाई की वजह से भी मोबाइल्स ज़्यादा देखने पड़ते हैं तो आपके डार्क सर्कल्स का प्रॉब्लम भी रहता है, तो यहाँ पे हल्का सा ये भी लगाइए। Once in a while salad में जो कुकम्बर खाते हैं, खीरा खाते हैं, उसकी गोल स्लाइसेस उनको आंखों पे रखिए, रोज़ रखिए, क्योंकि आप घर पे हैं, आप रख सकते हैं। तो कुछ जब आप रिलैक्स होकर लेटते हैं तो दो स्लाइसेस राउंड वाले लेके आंखों पे रख के रिलैक्स कीजिए, तो आपकी आंखों के लिए भी अच्छे हैं, आपके लिए भी अच्छे हैं। तो एक्सरसाइज, अपनी स्किन को क्लीन करना, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। Acne बहुत ज़्यादा हैं तो आप अच्छे से डर्माटोलॉजिस्ट से मिलिए, स्किन वाले से मिलिए, स्किन स्पेशलिस्ट के साथ अगर आप मिलेंगे तो वो आपको अच्छे से गाइड कर पाते हैं। अपने आप कोई भी चीज़ जाके ऑनलाइन चेक करके उसको मत बाय कीजिए, क्योंकि ये सब चीज़ें जो होती हैं इनके लिए अलग से डॉक्टर्स होते हैं जो कि आपको सही से गाइड करते हैं, सही से इसका ट्रीटमेंट करते हैं। तो ये ज़्यादा इसके लिए स्ट्रेस नहीं लेना है आपको, ये नेचुरल चीज़ें हैं, टाइम के साथ चली जाती हैं।
और थोड़ा सा अगर हो सके तो अपनी ब्रीदिंग पे ध्यान दीजिए। बच्चों के लिए ये करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कभी-कभी अपने आप को रिलैक्स करने के लिए ज़रूर कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बहुत इजी होता है, ये कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आपको सिर्फ आराम से लेटना है या बैठना है। लेटना है तो लेट जाइए, बैठना है तो बिल्कुल सीधे बैठ के सिर्फ आपको आप इन्हेलेशन और एक्सहेलेशन पे ध्यान देना है। इससे आपकी स्किन बहुत क्लीन होती है, क्योंकि आपको पता है स्किन भी ब्रीथ करती है। जब आप प्रॉपर वे में ब्रीथ करते हैं, प्रॉपर वे में आप सांस को छोड़ते हैं या लेते हैं, क्योंकि आप वैसे नहीं जानते कि आप सही ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, लेकिन आप जब बैठेंगे तब आपको क्या होना चाहिए कि आपका जब इनहेल करते हैं तो स्टमक जो है वो फूलना चाहिए, मीन्स वो बाहर की तरफ आना चाहिए, और जब आप उसको एक्सहेल करते हैं तो वो अंदर जाना चाहिए। तो ये होता है कि आपका इतना लंबा ब्रीथ होता है, इतनी लंबी सांस होती है, जो कि कई बार आप सिर्फ शैलो ब्रीदिंग कर रहे होते हैं। तो ये अगर आप सही से कर लेते हैं तो इसका इफ़ेक्ट आपका सीधा स्किन पे दिखाई देता है। तो ये ज़रूर कीजिए, बहुत छोटी सी चीज़ है लेकिन बहुत ही वैल्यू रखती है। अगर आप दिन में नहीं कर सकते तो रात को कीजिए, लेटते हुए तब इस चीज़ पे ध्यान दीजिए। करेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया है। एक्सरसाइज करेंगे, पसीने छूटेंगे, स्किन पे खिंचाव आएगा, ऐसे स्किन खिंच जाएगी, पसीने के बाद वो जो ग्लो आता है उसका कोई भी, कोई भी प्रोडक्ट, जितने आप Makeup के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, कोई उस चीज़ का मुकाबला नहीं कर सकती। नेचुरल ग्लो जो होता है वो फेस पे अलग से दिखाई देता है। तो बस कोशिश कीजिए इस तरह की चीज़ों को यूज़ करने की। हाथों का भी ध्यान रखिए, यहाँ पे भी रात को अच्छी सी हैंड क्रीम लगा के सोइए। तो आप घर पे इस तरह का भी जो मॉइस्चराइज़र है वो भी लगा सकते हैं। बहुत ही ईजी है इसको बनाना। Pimples हैं तो इसमें नींबू भी डाल लीजिए, अगर आपके Pimples नहीं हैं तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। तो अगर कईयों को क्योंकि नींबू नहीं सूट करता तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। जितना नेचुरल चीज़ों को भी आप कभी-कभी यूज़ कीजिए, कभी-कभी क्यों रोज़ यूज़ कीजिए। वंस अ वीक या ट्वाइस अ वीक अच्छा सा मास्क लगाइए। आप लोगों के लिए दही के बीच में बेसन मिक्स करके लगाना बहुत अच्छा है। बहुत सारे मास्क हैं जो आप लगा सकते हैं, आपको बाहर से मास्क खरीदने की ज़रूरत नहीं है। छोटी-छोटी चीज़ें हैं। आपके लिए सैंडलवुड पाउडर बहुत अच्छा है। रोज़ वाटर के अंदर सैंडलवुड पाउडर मिक्स कीजिए अगर आपके Pimples हैं तो बहुत ही अच्छा है। आपको एक तो उससे कूलिंग मिलेगी, जो जलन होती है वो भी कम होगी, हीट कम रहेगी, बहुत अच्छी है आपके लिए। ज़्यादा अगर आपकी ऑयली स्किन है तो हल्का सा उसके अंदर मुल्तानी मिट्टी पाउडर ऐड कर लीजिए, ज़्यादा मत ऐड कीजिए क्योंकि वो स्किन को बहुत ड्राई करता है। तो इस तरह के मास्क आप लगा सकते हैं। अगर आपको और मास्क देखने हैं या आपके कोई और क्वेश्चंस हैं, मन में और डाउट हैं, तो प्लीज़ मुझे क्वेश्चंस ज़रूर कीजिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए कि आपके मन में जो भी डाउट्स हैं या जो जिस तरह के आप वीडियोस चाहते हैं, आप लोगों के लिए मैं हमेशा यहाँ पे हूँ आपके साथ। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, आपके और कोई प्रॉब्लम्स के साथ अगर आपको है ज़रूर बताइएगा जल्दी ही। Till then take care, good bye.